नमस्कार जिवन उत्साह निउस पर मैं रमेश शर्मा आप सब को लेकर चल रहा हूं लाइव और आज लाइव के साथ साथ में मैं आपको पहले जैसे टाइटल पे आप पढ़ रहे हैं कि बड़सर के निवासियों के लिए सबसे पहले तो बहुत-बहुत शुब कामने बधा है क्योंकि बहाँ पर हेलिपैड पर जो हेलिकॉप्टर उतरेंगे वह एक आम आदमी के उतरेंगे बहाँ पर कोई भी सरकारी या किसी नेता का रोल नहीं होगा और आप सब लोग तयार हो जीए अपने अपने हेलिकॉप्टर खीदने के लिए क्योंकि अब बरसर में कम आज वह जगें सबाहं उसे बन जाता है पिलिक हेलिपैड का आम आदमी को क्या फाइदा होने बाला है ये तो service कdepth nep और गाड़ी पाड़ेंर मैं आपको जानकारी बदाब़ाना चाहता हूं कि आज से 10-12 साल पहले भी बरसर के अंदर एक हैली पैड का निर्मान किया गया था बुम्बलू में जब राजा बीर बदर सिंग जी पहले भी आई थे तब भी हैली पैड का बनाया गया था लेकिन इस हाली पैड से पहले क्या आप ने गौर किया है कि मेरे बजार के अंदर जो पढ़ा हुआ कुड़ा है इससे कितनी बिमारी है पढ़ रही है कितने लोगों को मुश्किल हो रही है और ये मुश्किल क्यों हो रही है मैं आपको बताना चाहता हूँ मेरे सहयोगी इस कुड़े को صिर्व यहीं नी दिखाएंगे इसके आगे बजार में कुड़ा पड़ा हुआ है पुरी दुकानों के आगे कुड़ा पड़ा हुआ आप देखेंगे सामने की तरफ क्यों पर जिम्मेबार कौन है उसको बंद करने के निर्देश दिये गए हैं सुच्छता बियान के तहत जिसके बड़सर के जो बैपार मंडल के लोग ते जो कुड़ा फैंकते थे अब वो कुड़ा वहां पर डालना बंद कर दिया गया है तो हला ही इनके पास नहीं कोई जगा है नहीं दूसरी चीज़ यह है कि मैं पिछले दो सालों से तीन सालों से यह बात सुनता हूँ आ रहा हूँ चाहे उस समय के वीडियो थे चंदर बीर सिंग जी उन्हों ने भी बताया SDM साब प्रदीव कुमार जी ते उन्हें ने भी बताया उसके बाद में अभी एक बात कही जा रही है कि हम डंपिंग का स्थान डून रहे है बड़े दुक्की बात है सर हैली पैड के लिए आपको एक दिन में जगा मिल जाती है कितना शर्म की बात है कि हम लोग आनन फानन में कोई भी काम करते हैं मैं सुभीता के खिलाफ नहीं हूँ बहुत अच्छी बात है हली पैड बना रहे हैं आप बनाई है क्योंकि आपको फाइदा उसका हमें कोई फाइदा नहीं साब एक आम आदमी को भी मैं पुछवा सकता करने पड़ेंगे अगर आपने आज हैली पैड बनाने का प्लैन किया है और जो नेता श्रे ले रहे हैं जो कारे करता अपने आपको अख़वारों के माध्यम से ये बताने का प्रयास कर रहे हैं कि उन्होंने इस हैली पैड को बनाने के लिए काम किया है मैं उनको बताना च आपस ब מחते हैं आपसे लुक्त कोड़ा कहा है। व्यक्ति फैंकता है कई न कई अरेंज करके कई नाले में किसी खड़े में और इसके पीछे इन लोगों की गलती नहीं है इसके पीछे गलती है उन प्रतिनितियों की इसके पीछे गलती है उस प्रशाशन की इसके पीछे गलती है उस सरकार की जो आज तक हिमाचल परदेश के में उस्कान कए मात्यवन से कि यह परिस्टितिय इतनी नहीं हिए क्यूंकि अगर हर दुकांदार को कुड़ा फैंकना है तो वो कह जा है बैपार मंडल भी मजबूर यह उनके जगह नहीं कि तो इस तेनी Gobierno किसी एक बस्टेंड की अवशकता है ये देखिए ये मैं आपको दिखा रहा हूँ ये एनेच है सर एनेच के ओपर बसों का खड़ा होना कौन जिम्मेबार है सर पुलिस यहां पर खड़ी है कौन क्या करेगा क्यों कि बुकते जबकि मैं आपको बताना चाहूंगा मेरे के लोग जवाब दें यहां के मुख्या मंतरी जवाब दें यहां के मैं इसलिए बोल रहा हूं कि बड़सर तो आपको आना नहीं है बड़सर तो आप तभी आएंगे जब हैली पैट बन जाएगा उससे पहले बड़सर का दोरा करने कि आपको जरूर दिनी पड़ती है क्य है लिकप्टर जब तक नहीं उतरेगा जब तक आप बड़सर नहीं आएंगे मुख्या मंतरी साब मैं आप से बात कर रहा हूं और मैं आए बोलना चाहरा हूं कि मेरे बजार पिछले कई सालों से आज का जार नहीं यह पिछले 40 सालों से 50 सालों से यह बजार चल रहा है आखिर क्या परहेज है क्यों यहां पर उस तरह की सुविदाएं नहीं बनाई जा रही है इस तरह मैं देखिए कुछ बजूर्ग लोग हैं मैं बात कराऊंगा मैं यहां दो सवाल खड़े करूंगा यहां पर मुझे पता है यह दो सवाल जो है मेरे बड़े तीखे से जाएंगा बनने जा रहा है जबकि कुड़ा फैंकने के लिए इनके पास जगह नहीं पर नहीं बनाने के लिए नहीं बनाने के लिए तो हैली पैड के जगा कुड़ा जगा घर नहीं बनना चाहिए कुड़ा फैंकने के लिए नहीं बनना चाहिए क्यों जी क्यों नहीं बनना चाहिए वहां पर प्रदूशन फैलेगा तो यहां पर बड़ा हुआ इससे प्रदूशन नहीं हो रहा है तो क्या समधान करना व्यक्ति चाहे प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी से सच्छता भ्यान की उपर अर्बों रुपे खर्च कर दियोंगे उनको भी कई न कई फैंकना पड़ता है पूरी दुनिया में जाईए कूडे के लिए कोई न कोई यसी जगा बनाई गई है जहां कूडे को नियंतर किया जा सकता हो लेकिन बड़सर बजार के अंदर आए दिन मेरी अभी जो प्रधान है बिनोज लखनपाल जी उनसे बात हुई तो उन्हों ने कहा कि हम इसको लेकर डी सी उनना ने जो और की हैं उसके तहत बिवश हैं कि वहां पर कूड़ा नहीं फैंक सकते अभी मैं आज आप को लेकर चलूँगा मैरे बजार नीचे जंगल में दिखाऊंगा आपको धेर पड़ें कुड़ों के यह बजार तो कुछ भी नहीं है बहां से उठाके कुड़ा बहां फैंक रहे हैं लोग सर यह नकामी है हमारे अधिकारियों की नकामी है हमारी सरकारों की नकामी है हमारे नेताओं की और नकामी हैं हमारी उनकारे करताओं की जो धंडा ठाके नेताओं के नारे लगा के उनके जिंदाबादी के बात करते हैं सर आप उनके जिंदाबाद नारे लगाने की बजाए एक आम आदमी की आवाज क्यों नी उठाते हैं आप एक आम आदमी के लिए क्यों य एक हाम आदमी बाहर में जाए, एक हाम आदमी कुड़े में मरे, उसका पूरी दिन समस्या चली रहे, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता है, देखे हम तो साथ स्याप बोलेंगे, सीधी सीधी बात बोलेंगे, आपको हमारी बात अच्छी लगे, बुरी लगे, इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमें सरकारी नौकरी नहीं लेनी, सर, हमने ठेक्यादारी नहीं करनी, सर, हम तो एक ही बात करते हैं, कि अगर आपके अंदर दम है, तो सर, इस कूड़े के लिए भी ऐसी गोशना करिए, ऐसा कोई नियम बनाई है, कि आप अगले दो मीनों मे यहां पर अतंक रहता है, एक लाइट तो आप सर, इस मेरे बजार में लगवा नी सके, पूरी गलियों में आपने सोलर लाइट से लगवा दी, पूरे हिंदुस्तान को आपने चमका दिया, लेकिन एक मेरे बजार के अंदर आप पांच लाइट लगवा दे, ना तो यहां क मुख्या मंतरी शिरी जाराम ठाकुर जी आप से यह कहना चाओंगा, कि अगर वाकिया आप इस प्रदेश के सही राजा हैं, तो बरसर में आप तब आईएगा सर, जब आप कूड़े का प्रवंद करवा दीजिएगा, और मिनी सेक्टरेट और बस टेंड का आप यहां पर पुद घाडन करा दीजिएगा, उससे पहले आप आएंगे, तो लोगों को बेमानी लगेगी, लोगों को केवल एक बात लगे कि आप अपने सिर्फ राजिनेदी चमकाने के लिए बरसर का इस्तेमाल कर रहे हैं, अन्यत आपको बरसर की कोई अपशक्ता नहीं है, क्योंकि यह आपके हालत है, जहाँ पर कोड़ा रखने की बेबस्ता नहीं है, बहाँ पर हैली पैड पर पैसे खच किये जा रहे हैं, बहुत बहुत धन्याबाद, इस तरह से बने लिए मारे साथ में, थैंक्यू बेरी मच्च